रमा भाई बहनों में सबसे बड़ी थी, लेकिन सबसे ज्यादा कंजूस भी, सभी लोग उसकी इस कंजूसी की आदत को बखू भी जानते थे, लेकिन बड़ी बहन थी, इसलिए कोई उसे कुछ नहीं कहता था रमा की शादी भी ऐसे घर में हुई, जहां सबी लोग बहुत कंजूस थे, एक दिन बाजार में रमा को मोल भाव करता देख, उसकी सास बहुत खुश हुई शाबाश बहु, तुम ही तो हो मेरी सबसे कंजूस बहु, और सबसे समझदार भी, जो पैसे बचाती हो, अलग रखा करो वरना बाकी दोनों बहुँओं की तरहां देखो, सारे पैसे उड़ा डालती है, जरा भी कंजूस नहीं, पैसे क्या पेड़ पर लगते हैं? एक बार रमा अपने माईके में कुछ दिन रहने के लिए जाती है, रमा खाना बना रही थी, तभी उसका छोटा भाई मनोज उसके पास आता है रमा दिदी भूक लगी है, खाना दे दो प्लीज अरे, खा खा के क्या, गोलू बनना है तुम्हें? बैट कर टेबल पर पढ़ाई करो, समझें? शाम को खा ले ना और रोटी, बस बहुत हुआ, मनोज मायूस होकर वहाँ से चला जाता है मा ने पिंकी और मनोज को खूब बिगार रखा है, अब भला चार रोटी कौन खाता है? इतनी महंगाई के जमाने में? एक देन रमा पिंकी और मनोज के साथ पिच्चर देखने जाने का प्लान बनाती है दीदी पिच्चर देखने का मज़ा तो PVR में आता है, बोलो तो मैं वही की टिकट ले आओं अरे, हमें पिच्चर ही तो देखनी है, दो घंटे में तो खत्म भी हो जाएगी काहे को इतनी दूर PVR तक जाना, पैसे खर्च करना जाने का किराया और वहां की टिकट, हे भगवान, बड़ी महंगाई है, नहीं जाना हम लोग कल पास के थीटर में पिच्चर देख लेंगे, वो सस्ता भी है मनोज और पिंकी दूसरे को देखकर चुप हो जाते हैं इंटरवल में पिंकी बातरूम जाने के लिए उठी, लेकिन अंधेरी की वज़ह से उसका पैर मुड़ गया और पाउं में मोच आ गई अरे पिंकी, क्या हुआ तुम्हें, क्यों गिर गई माफ करो दीदी, मुझे सीडियां दिखाई नहीं दी, अंधेरा सच आ गया था, शायद इसलिए में गिर गई पिंकी, तुम ठीक हो ना? हाँ, बस पैर में थोड़ा सा दर्द है लगता है इसे ज्यादा चोट आई है, हम अभी डॉक्टर के पास जाना चाहिए अरे नहीं, अभी कैसे, एक घंटे बाद पिचर खतम होगी, चले जाएंगे डॉक्टर के पास इतनी भी क्या जल्दी है, क्यों बेकार के पैसे खर्च करने मनोज और पिंकी चुप चाप वहाँ बैठे रहते हैं, पिचर खतम हो जाती है रमा देखती है कि मनोज और पिंकी बहाँ नहीं है अरे, मनोज पिंकी कहाँ चले गए, कहीं दिखाई नहीं दे रहे चलो, घर ही गए होंगे, चल कर देखती हूँ रमा घर पहुँचती है, तो मा बहुत नाराज होती है रमा, यह तुमने ठीक नहीं किया तुम्हारी बहन को चोट लगी थी, और तुम हो के पिक्चर देखने में लगी थी उसका खयाल भी नहीं रखा कैसी बड़ी बहन हो तुम, तुम्हारे ससुरवाल वाले तुम्हारी हरकतों से बहुत खुश होंगे पर मैंने तुम्हें कभी भी इतनी कंजूसी नहीं सिखाई मा की डाट सुनते ही, जैसे रमा पर मनो, सैक्रों, घडों, पानी पड़ गया हो उसे अपनी गलती का एसास हो गया था रमा ने मनोज और पिंकी से तुरंट माफी मागी और दोबारा इतनी कंजूसी ना करने की ठान ली एक समय की बात है, एक मिगराज नाम का शेर एक गुफा में निवास किया करता था वो बहुत बलवान था, उसी गुफा में एक छोटे से चुछे ने भी अपना बिल बना रखा था शेर रोज अपने शिकार पर वन में जाता और आकर आराम से विश्राम करता जब भी वो शेर अपनी गुफा में सो रहा होता था, तो चूहा चुपके से आकर उसके बाल कुतर दिया करता था और शेर जब भी उठता, तो उसके बाल उसे चोटे नजर आते और अपने चोटे चोटे बालों को देखकर वो बहुत नाराज हो जाता इतना बलचाली होने के बाद भी शेर का उस चोटे से चूहे पर कोई बस नहीं चल रहा था शेर जब भी उसे पकड़ने की कोशिश करता, वो फट से अपने बिल में जाकर छुप जाता चोटे दुष्ट चूहे तुमने मेरी नाक में दम कर दिया है, तुम्हें तो मैं नहीं चोड़ूंगा, तुम्हें तो मैं सबक सिखा कर रहूंगा कई दिनों तक यही सब चलता रहा ऐसा कब तक चलता रहेगा? इस मुर्क चूहे पर अपनी शक्ती बरबात करने से अच्छा है, मैं इसी के किसी दुष्पन को उठा लाओं, तभी इसकी अकल ठिकाने आएगी फिर शेर उसी दिन जंगल में गया और बहला फुसला कर एक बिल्ली को ले आया शेर रोज रोज उस बिल्ली के लिए ताजा मास लाता और बिल्ली मजे से उसे खा लेती अब जब भी शेर सो जाता तो बिल्ली उसका खयाल रखती, वो चूहे को पकड़ने के लिए सतर्क रहती बिल्ली की उपस्तिती में चूहा टर के मारे बाहर निकल ही नहीं पाता था जहां बिल्ली रोज ताजा मास खाकर मोटी तगड़ी होती जा रही थी वही बेचारा चूहा अपने बिल में छिपा हुआ भूख से सूख रहा था है भगवान ये बिल्ली कप चाएगी यहां से इसकी वज़ा से दातों मैं बिल से बाहर निकल पा रहा हूँ और ना ही कुछ खा पा रहा हूँ ऐसे तो मैं भूखा ही मर जाओंगा एक दिन वो हिम्मत करके अपने बिल से बाहर निकला शेर उसी समय आराम कर रहा था बिल्ली पास में बैठी मज़े से मास के मज़े ले रही थी इतने भी चूहा बिल्ली से अपनी नजर बचा कर शेर के पास जाने की कोशिश करने लगा और जैसे ही उसने आ की जाना चाहा बिल्ली सतर्क हो गई और एक ही जपट्टे में चूहे को अपने पंजे में ले लिया उसने उसी वक्त उसे मारा और खा गई बिल्ली बहुत खुश थी कि उसने शेर की मुसीबत को कम कर दिया था बिल्ली को पूरा विश्वास था कि अब तो शेर खुश होकर उसे पुरुसकार देगा बहुत आ गया आज तो शेर महाराज मुस्से बहुत खुश होंगे शेर जैसे ही उठा उसे पता चला कि बिल्ली ने उस चूहे को मार दिया है अब शेर की परिशानी का कारण ही समाथ हो चुका था इसका काम जैसे ही रुआ उसने बिल्ली के लिए भी अब मास लाना बन कर दिया जिस पर बिल्ली समझ गई कि चूहे को मार कर उसने शेर की परिशानी तो कम कर दी लेकिन अपनी परिशानी पढ़ाली ये सोच कर बिल्ली वहां से हमेशा के लिए चली गई सोनिया बहुत ही होनहार लड़की थी वो पढ़ाई लिखाई में बहुत अच्छी थी साथ ही उसे सजने सवरने का भी खूब शौक था उसके शौक को देखकर उसकी मा ने उसे ब्यूटी पालर का कोर्स करा दिया सोनिया की शादी एक छोटे से कजबे माधव पुर्वे हो गई उसका पती चंदन और उसकी सास उसे बहुत पसंद करते थे हमारी बहु तो बहुत ही होशियार है उसने ब्यूटी पालर का कोर्स पीकर रखा है मा सोनिया चाहती है की वह अपना एक ब्यूटी पालर खोले हाँ हाँ अगर वैसा करना चाहती है तो मैं उसके साथ हूँ वैसे भी इस कस्बे में कोई अच्छा पालर है ही कहा माची इसके लिए मुझे कुछ रुपे चाहिए होंगे ये ले बेटी दस हजार यह मैंने सालों से जोड कर रखे थे आज ये तुम्हारे काम आ जाएंगे तो भाई मुझे वड़ी खुशी होगी सोनिया उस पैसे से घर में ही एक कमरे में पालर का काम शुरू कर देती है उसकी सास भी जगह जगह उसकी तारीफ करती नहीं ठकती कुछ ही दिनों में उसका पालर हर जगह मशूर हो जाता है सोनिया जब से तुमने ये पालर खुला है तब से मैं बहुत ही खुशू इतना अच्छा काम करती हो तुम कभी कही और जाने का मन ही नहीं करता दीदी जो भी यहां काम करता है उसे मैं फ्री में महंदी लगा कर देती हूँ आपका जब बन हो आप मुझसे महंदी लगवाने जरूराना अरे वाह यह स्कीम तो तुमने बड़ी अच्छी रखी है स्कीम की वजह से एक ही महीने में सोनिया ने खूब कमाई कर ली थी एक दिन सोनिया अपनी सास के पास आई और बोली मा जी ये लीजिए 10,000 रुपै क्या हुआ बेटी तुम ये पैसे क्यों लोटा रही हो आपने इतने प्यार से जो मुझे पैसे दिये थे उनका रिंट तो मैं कभी नहीं उतार सकती मगर ये पहली कमाई है मा आप इस कमाई को अपने पास ही रखिए मुझे बहुत खुशी होगी सोनिया की सास बहुत खुश हो जाती है पैसों को लेते हुए वो बोलती है इन पैसों से अपने पार्लर के लिए और समान ले आओ मैं तुम्हारी तरक्की से बहुत खुश हूँ बेटी मेरा बेटा मेरी बेटी तुम मेरी बहु नहीं हो बेटी हो आज हर कोई मुझे तुम्हारे नाम से जानता है कहते हैं वो देखो मेहनदी पार्लर वाली बहु आ रही है तुम बहुत तरक्की करोगी सोनिया सोनिया ने खूब मेहनद करके खूब पैसे कमाए और उन पैसों से अपना घर और बढ़ा कर लिया मेहनद करने वाले इंसान की कभी हार नहीं होती सुनो जी हमारे गाओं में एक बहुत बड़े संताय है सुना है वे सबकी मनोकामना पूरी करते है चलिए ना हम भी उनका आशिरवाद ले लेते है मोहनद और उसकी पतनी संत के पास आशिरवाद लेने पहुंचे संत ने उन्हें एक चुहिया दी और कहा ये लो आज से ये चुहिया तुमारी संतान है जब तुम दिल से इसे संतान मान लोगे ये इनसान रूप में तुम्हें मिल जाएगी और ऐसा ही हुआ जैसे ही मोहन ने उसे गोद में बिठाया वे एक छोटी बच्ची बन गई संत को प्रणाम कर वे अपने घर लोटाए और अपनी बच्ची का नाम रखा आशा कई साल बीठ गए आशा भी बड़ी हो गई थी मोहन और उसकी पत्नी अपनी बेटी को खूब प्यार देते वे भूल चुके थे कि वो एक चुहिया है एक दिन मोहन की पत्नी ने कहा अब आशा जवान हो गई है हमें उसकी शादी करनी चाहिए तुम ठीक कहती हो अब दिन रात आशा के लिए रिष्टे आने लगे मोहन ने अपनी बेटी से कहा देखो आशा अब तुम बड़ी हो चुकी हो हम तुम्हारी शादी करना चाहते है ये देखो लड़के की तस्वीर ये शेहर में डाक्टर है क्या ये तुम्हें पसंद है नहीं पिता जी मुझे तो डाक्टर के नाम से ही चिड़ है तो इससे देखो ये तस्वीर एक अध्यापक की है ये बहुत ही अच्छा और समझदार लड़का है क्या ये तुम्हें पसंद है नहीं पिता जी मुझे अध्यापक से शादी नहीं करनी हमेशा सवाल करते हैं तो बेटा ये लो और भी कई लड़के हैं तुम जिसे पसंद करोगी हम उसी से तुमारी शादी कर देंगे पिता जी मुझे चूहे अच्छे लगते हैं आप मेरी शादी चूहे से कर दीजिए या सुनकर मदन ने कहा समझ गया बेटी तुम ठीक कहती हो हमें सुक देने के लिए तुम इंसान बनी रही अब तुम असली रूप में आ जाओ मैं तुम्हारी शादी एक चुहे से करूँगा और इस तरह मोहन ने अपनी बेटी की शादी एक चुहे से कर दी और खुशी-खुशी रहने लगे